Hello viewers, welcome back to my channel Nisha education. आज हम समझने वाले हैं कि सूचकांक किसे कहते हैं। सूचकांक जिसे हम इंग्लिश में index number कहते हैं, सूचकांक संख्या या फिर index number. तो ये शब्द अर्थशास्त्र में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है और इसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, index number कहते हैं। तो सूचकांक का मतलब होता है कि चरों को, आंकड़ों को, ठीक है, कोई भी चर हुए, कोई भी आंकड़े हुए, उसको हमें काउंट करने लायक बनाना है। ये एक ऐसा तरीका है, एक ऐसी विधि है जिसमें हम चर या फिर आंकड़ों को काउंट करने लायक बना देते हैं। जैसे कि फलाने फलाने गांव में दस लोग बीमार हो गए, तो वहाँ लोग बीमार हुए हैं, लेकिन हमने लोगों को किस में बदल दिया, काउंटिंग में। दस लोग बीमार हुए हैं, दस में बदल दिया, तो वो काउंट करने लायक हो गया, ठीक है। जब हमारे पास बहुत सारे चर होते हैं, जैसे कि व्यक्ति, स्कूल, अस्पताल, कीमत का उतरना चढ़ना, उत्पादन की मात्रा का घटना या बढ़ना, खर्च होना या फिर कितना खर्च हुआ कितना नहीं हुआ, ऐसे चरों को हम पहले क्या करेंगे, मूल्यों में बदलेंगे, ठीक है, काउंटिंग में, संख्याओं में बदलेंगे। फिर उस संख्या को या मूल्यों को, वो जो हमारी विधि होगी उसी को हम सूचकांक कहते हैं। उसको इस तरीके से, मतलब किसी भी चर को, आंकड़ों को, किसी चीज़ को इस तरीके से दर्शाना कि हम उसको मूल्यों में, काउंटिंग में बदल दें। जैसे हम उदाहरण के तौर पे कहें, 1990 में सब्जी की कीमत ढाई गुना बढ़ गई। अब जैसे हमें ये तो पता है कि सब्जी की कीमत बढ़ गई, लेकिन जब हमने उसको काउंटिंग में बना दिया, ठीक है, हमने उसको इस तरीके से सजा दिया कि सब उसको समझ सके, कितनी बढ़ गई, ढाई गुना। अब ढाई से हमें, जैसे हम किसी को ऐसे ही समझाएंगे कि अरे सब्जी की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ गई, कितनी बढ़ गई, अब तुम्हारे लिए बहुत बहुत है और सामने वाले के लिए शायद वो कम है, ठीक है। लेकिन जब आप बताएंगे ढाई गुना, तो उसका ढाई गुना भी उतना ही होगा, आपका ढाई गुना भी उतना ही होगा। ढाई मतलब ढाई ही होता है। जब हम उसको काउंटिंग में कर देते हैं, जब हम उसको मूल्यों में बदल देते हैं, तो आंकड़े समझ में आने लगते हैं, जिसे हम सूचकांक कहते हैं, ठीक है। अगर कीमत से रिलेटेड सूचकांक होगा तो कीमत सूचकांक, उत्पादन से रिलेटेड होगा तो हम उसको कहेंगे उत्पादन सूचकांक, परिणाम से परिणाम से रिलेटेड होगा तो हम उसको कहेंगे परिणात्मक सूचकांक। जिस चीज़ से रिलेटेड होगा उसी का सूचकांक हो जाएगा। I hope आपको सूचकांक का meaning समझ में आ गया होगा कि सूचकांक वर्ड अर्थशास्त्र में कहाँ यूज़ होता है और उसका मतलब क्या होता है। अगर आपको किसी और वर्ड पर meaning चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.